आज हम मावा मालपुए बनाएँगे। इन्हें आप किसी भी त्योहार या फिर पार्टी में या कभी भी मीठा खाने का मन करे तो इन्हें बनाकर खा सकते हैं। तो इन्हें बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपको वीडियो के अंत में कुछ टिप्स दूँगी जिनसे आपके मालपुए खराब नहीं होंगे और बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। मावा मालपुआ बनाने के लिए सबसे पहले हम बैटर तैयार करेंगे। तो ये हमने 250 ग्राम मावा लिया है, एक कप मैदा और दो कप हल्का गर्म दूध लिया है। अब हम एक ग्राइंडिंग जार लेंगे। आप इसे एक बोल में भी घोल सकते हैं, लेकिन ग्राइंडिंग जार में जल्दी स्मूथ बैटर बन जाएगा। मेरा जार छोटा है, इसलिए मैं इसे दो बार में ही ग्राइंड करूँगी। तो इसमें मैंने मावा, मैदा और दूध आधी क्वांटिटी में ही डाला है। ध्यान रखिएगा कि दूध एक साथ नहीं थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। अब हम इसे ग्राइंड दोबारा थोड़ा दूध डालेंगे। ये हमारा स्मूथ बैटर तैयार हो गया है। ऐसे ही हम बाकी बैटर भी तैयार कर लेते हैं। तो हमारा बैटर तैयार है, लेकिन इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये फूल कर और अच्छा हो जाए। तब तक हम मालपुए के लिए चाशनी बनाकर तैयार कर लेते हैं। ये हमने एक कप चीनी ली है और इसमें हम डालेंगे एक कप पानी और चाशनी को तब तक पकाएँगे जब तक कि चीनी घुल ना जाए। चीनी घुलने के बाद इसे हम दो तीन मिनट तक और पकाएँगे और बीच बीच में से हम चलाते रहेंगे। अब ये चाशनी थोड़ी सी चिपचिपी हो गई है, इसे हम अंगूठे और उंगली से इस तरह से चेक करेंगे, ये चिपक रही है। अब हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। गैस को बंद कर देंगे, चाशनी हमारी पूरी तरह से तैयार है। पुए तलने के लिए घी को हम गर्म कर लेते हैं। 20 मिनट हो गए हैं, हमारा बैटर भी बिल्कुल तैयार है। मालपुआ तलने के लिए घी हमें मीडियम से भी कम गर्म रखना है और गैस हमें लो रखनी है। अब हम पुए तलने के लिए कढ़ाई में बैटर डालेंगे। मैं एक साथ मीडियम साइज़ के तीन पुए तल रही हूँ। अगर आपको बड़े या छोटे पुए बनाने हैं तो आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। करछी से थोड़ा थोड़ा घी इस तरीके से ऊपर डालेंगे ताकि ये ऊपर से भी सिकते रहें। अब इन्हें हम बहुत ही आराम से पलट देंगे। इन्हें हम दोनों तरफ़ से हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक तलेंगे।
मालपुए दोनों तरफ़ से अच्छे से सिक गए हैं। इन्हें हम इस तरीके से एक्स्ट्रा घी निकालते हुए एक प्लेट पर रख देंगे। इसी तरीके से हम सारे मालपुओं को तल लेंगे। ये जो मालपुए हमने तले हैं, इन्हें हम चाशनी में डाल देंगे और दो से तीन मिनट तक डुबो कर रखेंगे। दो तीन मिनट हो गए हैं, इन्हें हम निकाल लेते हैं और एक्स्ट्रा चाशनी निकालते हुए अलग प्लेट पर रख देंगे। और बाकी तले हुए मालपुओं को भी चाशनी में डाल देते हैं। इन्हें भी हम निकाल लेंगे। तो ये हमारे मावा मालपुए बनकर तैयार हैं। इतने बैटर में हमारे 20 से 25 मालपुए बन गए हैं। अब हम इन्हें सर्व करेंगे। मैंने इन्हें ट्रेडिशनल तरीके से Rabdi के साथ सर्व किया है और बादाम पिस्ता की कतरन से गार्निश किया है। आप चाहें तो इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं, ये बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। अब मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स दूँगी जिससे आपके मालपुए खराब नहीं होंगे और बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। तो सबसे पहले जब हम बैटर बनाएँगे तो हमें ध्यान रखना है कि उसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, उसको एकदम स्मूथ होने तक ग्राइंड करना है। जब हम मालपुए तलते हैं, अगर आपके मालपुए एकदम पुए जैसे मोटे बन रहे हैं, वो फैलकर पतले नहीं हो रहे हैं, इसका मतलब बैटर गाढ़ा है। थोड़ा सा उसमें दूध मिलाकर पतला कर लीजिए, फिर आपके मालपुए एकदम परफेक्ट बनेंगे। अगर हमने बैटर कढ़ाई में डाला और मालपुए के किनारे गोल ना होकर कटे फटे होने लगे, इसका मतलब है कि बैटर पतला है। मैदा डालकर अच्छे से फेंट लें, गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, तो फिर आप बनाएँगे तो आपके मालपुए गोल गोल परफेक्ट बनेंगे। मालपुए तलते समय फ्लेम एकदम लो रखनी है। मैंने इन्हें दो अलग अलग तरीकों से सर्व किया है। आपको कौन सा तरीका अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। आप इन्हें एक सप्ताह तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। तो इस Karva Chauth आप इस मालपुए की रेसिपी को ट्राई करें। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।